नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चले जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। चीन को सबक सिखाने के लिए भारत सीमा से सटे इलाकों में परियोजनाओं के काम में लाई जाएगी तेजी। चीन की मनमानी को सबक सिखाने के लिए भारत ने पूरी प्रतिबद्धता के साथ काम करना शुरू कर दिया है। इसी क्रम में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर भारत और चीन के बीच बढ़े विवाद के बाद फिर से भारत ने चीन को साफ तौर पर समझा दिया है कि उन्नीस सौ बासठ का भारत नहीं है जहां पर चीन अपनी मनमानी करेगा। जिसके बाद अब केंद्रीय गृह मंत्रालय ने चीन से लगती सीमा पर सड़कों के निर्माण का काम तेज करने का फैसला किया है। वहीं मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए सूचना के अनुसार एक हफ्ते में दूसरी बार एलएसी के साथ लगते क्षेत्रों में बुनियादी ढांचे के विकास को लेकर परियोजनाओं की समीक्षा की गई है, जिस पर बत्तीस परियोजनाओं का काम तेजी से बढ़ाया जाएगा। इतना ही नहीं, आयोजित इस बैठक में सड़कों के अलावा बिजली, स्वास्थ्य, दूरसंचार और शिक्षा जैसे अन्य सीमा और संरचना के विकास से संबंधित परियोजनाओं को भी प्राथमिकता दिए जाने का फैसला लिया गया है। अमेरिका द्वारा h1b visa पर सस्पेंशन बढ़ाए जाने के लिए भारतीय खेमे में बढ़ा विरोध। अमेरिका में काम करने वाले सभी भारतीयों को डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ दिनों पहले ही करारा झटका दिया है, जिसके तहत प्रांत में साफ तौर पर यह कह दिया गया है कि h1b visa के साथ साथ अन्य तरह के कामकाजी वीजा का सस्पेंशन फिलहाल इस साल के अंत तक के लिए बढ़ा दिया गया है, जिससे साफ तौर पर IT वाले लोग जिनका h1b visa अप्रैल लॉटरी में अप्रूव हो गया था, उन्हें अब आने की इजाजत नहीं दी जाएगी। जिसके बाद अब भारतीय खेमे से आपत्ति जताई जाने लगी है, जिसके तहत गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने भी प्रशासन के इस फैसले को गलत बताया है। उन्होंने कहा है कि इमिग्रेशन की वजह से अमेरिका को बहुत फायदा हुआ है, इसकी वजह से ट्रंप एक लीडर बने हैं। ट्रंप के इस फैसले से बहुत ज्यादा निराशा हासिल हुई है। इसके साथ ही अमेरिका के कुछ नेताओं ने भी ट्रंप के इस फैसले को गलत बताया है, जिसके तहत एक अधिकारी ने कहा है कि h1b visa में बदलाव करना था, इसे खत्म नहीं करना था। सरकार को समझना चाहिए कि वीजा अमेरिका की कमजोरी नहीं, ताकत है। ग्लोबल टाइम्स ने उड़ाया भारतीय अर्थव्यवस्था का मजाक। भारत में वर्तमान समय में चीनी सामानों के इस्तेमाल पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाने की मांग जोर शोर से देखने को मिल रही है। वहीं इसी बीच चीन का मुख्य पत्र सरकार अखबार ग्लोबल टाइम्स ने भारत का मजाक उड़ाया है, जिसके तहत उसने लिखा है कि अगर भारत चीनी उत्पादों का इस्तेमाल करना रोक देती है तो यह उनके लिए ही नुकसानदेह साबित होगा। इसके आगे ग्लोबल टाइम्स ने भी लिखा है कि भारत के चीन के साथ इस तरीके के रवैये का सबसे बड़ा कारण राजनीतिक है। भारत सरकार ने बंद में छूट देना तब शुरू किया जब covid-19 संक्रमण के मामले लगातार तेजी से बढ़ते जा रहे थे। यानी कि बीते दिन तक अगर जारी किए गए आंकड़ों को देखें तो चार लाख दस हजार के पार आंकड़े पहुंच चुके हैं। यही दिखाता है कि भारत की अर्थव्यवस्था अब बंद को नहीं झेल सकती है। राष्ट्रवाद की भारत की राजनीति पार्टियों से मतभेद के कारण दोनों देश में विवाद बढ़ता जा रहा है। ऐसे हालात में भारत अगर चीन के साथ ऐसी कोई बचकानी हरकत करता है तो इसका प्रभाव अर्थव्यवस्था पर देखने को मिल सकता है। दुनिया के वैल्यू चेन को देखें तो भारत के बहुत से रास्ते नहीं है। अगर वह चीनी उत्पादों के इस्तेमाल को रोकता है तो भारत में वह सामान बहुत ही महंगी कीमत में बिकेगी। और ऐसे कई भारतीय उद्योग हैं जो पूरी तरीके से चीन के माल पर निर्भर करते हैं, जो चीन के सामान के बिना अपनी कंपनी नहीं चला सकते। भारत की जीडीपी का इस साल रहेगा बुरा हाल। covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से सड़कों पर आ गई है और यही कारण है कि इस साल जीडीपी पर भी covid-19 के बढ़ते प्रभाव का असर देखने को मिलने वाला है, जिसके तहत क्रेडिट Rating agency Moody's investor services ने भारतीय अर्थव्यवस्था में 2020 में तीन दशमलव एक फीसदी की गिरावट आने की संभावना जताई है, जिसके तहत एजेंसी ने साफ तौर पर कहा है कि भारत और चीन के बीच सीमा पर तनाव के कारण एशिया में भौगोलिक स्थितियों में बदलाव आने की भी संभावना बढ़ गई है, जिसका असर जीडीपी पर भी साफ देखने को मिल सकता है। वहीं इससे पहले मूडीज ने अप्रैल में जारी किए गए आंकड़ों में साल दो हज़ार बीस में भारत में शून्य दशमलव दो प्रतिशत की वृद्धि का अनुमान जताया था। अब एजेंसी ने covid-19 के बढ़ते असर को देखते हुए अपने अनुमान में ही संशोधन किया है। हालांकि मूडीज का मानना है कि इसके बाद साल दो हज़ार इक्कीस में भारतीय अर्थव्यवस्था तेजी से वापसी करेगी और छह दशमलव नौ फीसदी की दर से वृद्धि दर्ज की जा सकती है। योगी सरकार ने बिजली उपभोक्ताओं के घर में चीनी smart meter नहीं लगाने का जारी किया आदेश। भारत और चीन के बीच उत्पन्न हुए तनाव के बाद अब भारत में चीन निर्मित सामानों को पूरी तरीके से बंद करने की कोशिश जोर शोर से की जा रही है। इसी क्रम में बीते दिन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बिजली उपभोक्ताओं के घरों में चीनी smart meter नहीं लगाने का फैसला किया है। उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार चीनी कंपनी हेक्सिंग ने इस टेंडर को लेने के लिए इंडोनेशिया में कंपनी को दूसरे नाम से रजिस्टर किया था और टेंडर हासिल किया था। इस कंपनी के द्वारा गलत तरीके से टेंडर हासिल करने की जानकारी मिलने के बाद उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन ने इस एग्रीमेंट को कैंसिल करने का फैसला लिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इस कंपनी के 8000 चीनी smart meter लखनऊ पहुंच चुके हैं, लेकिन अब इस मीटर को उपभोक्ताओं से यहां नहीं लगाने का निर्देश जारी किया गया है। यूएस की एक रिपोर्ट में Galvan Valley में हुए वाकया पर जारी किए अहम सबूत। भारत और चीन के बीच लगातार घाटी में उत्पन्न हो रहे तनाव के बीच चीन की तरफ से लगातार गलत जानकारी दिए जाने का खुलासा हुआ है। अमेरिका इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट में साफ तौर पर यह दिखाया गया है कि किस तरह से चीन जानबूझकर माहौल खराब करने की कोशिश कर रहा है, जिसके तहत जारी एक रिपोर्ट के अनुसार चीन का भारत के जवानों के साथ किया गया बर्ताव बेहद ही सोच समझ कर किया गया था। जनरल झाओ, जो कि चीन आर्मी के बेस्ट थिएटर कमांड के प्रमुख है, उन्होंने ही भारतीय बॉर्डर पर इस प्रक्रिया का आदेश दिया था। हालांकि चीन को इस बात की गलतफहमी थी कि शायद उनके सैनिक इस तनाव में ज्यादा प्रभावित नहीं होंगे, मगर आधिकारिक सूत्रों की माने तो चीन के जवानों की जान ज्यादा गई है। वहीं रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि चीन विदेश मंत्रालय ने इस पूरे मामले का ठीकरा भारत पर फोड़ दिया है, मगर सच्चाई क्या है यह पूरी दुनिया के सामने जल्द ही आ जाएगी। सत्ताईस जून को Amazon आयोजित करवाएगा small business day event. Amazon सत्ताईस जून से सेलिब्रेट small business day का तीसरा एडिशन शुरू करने जा रहा है। सत्ताईस जून को भारत में एमएसएमई डे के रूप में मनाया जाता है। इस बार ऑनलाइन माध्यम से छोटे कारोबारी, कारीगर, बुनकर, सूक्ष्म उद्यमी और स्टार्टअप्स को काफी मदद मिलेगी। covid-19 के कारण इन लोगों पर काफी ज्यादा बुरा असर पड़ा है। Amazon India के एम्पावरमेंट एंड एक्सपीरियंस के प्रमुख प्रतिनिधि की जानकारी के तहत उन्होंने बताया है कि इस इवेंट से संबंधित सारी जानकारी साझा कर दी गई है। यह Amazon का तीसरा इवेंट होगा जो मुख्य रूप से छोटे कारोबारियों के लिए आयोजित करवाया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इससे पहले Amazon India की तरफ से covid-19 के इस माहौल में छोटे व्यापारी और उद्यमियों को बचाने के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाए गए थे। कंपनियों की कोशिश है कि बिक्री में ज्यादा से ज्यादा तेजी लाई जाए। चालीस साल बाद मिला नब्बे साल की महिला को उनका बिछड़ा परिवार। पचास साल की उम्र में अपनों से जुदा हुई हिंदू महिला बीते चालीस साल से अपने परिवार से दूर चल रही थी, लेकिन इसी बीच उनकी देखभाल करने की जिम्मेदारी एक मुस्लिम परिवार ने उठाई। बीते चालीस साल से मुस्लिम परिवार लगातार उनकी देखभाल कर रहा है। पूरा गांव इन्हें मौसी कहकर पुकारता है। कोई नहीं जानता था कि वो कहां से आई है, मगर अब इंटरनेट के माध्यम से सोशल मीडिया मुहिम से पूरी कहानी में एक नया ट्विस्ट आ गया है, जिसके बाद 90 साल की उम्र में इस महिला को उनका बिछड़ा हुआ परिवार मिल गया है। यह वाकया मध्य प्रदेश इलाके का है, जहां पर पिछले 44 साल से अपने परिवार से दूर चल रही महिला को उनका परिवार मिल गया है। हालांकि इनकी विदाई के समय पूरे गाँव में आंखों में आंसू देखने को मिले। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, एक दिन आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, एक दिन बातों ही बातों में महिला ने खानम नगर का जिक्र किया, जिसके बाद जब उनकी देखभाल करने वालों ने उस जगह को गूगल पर सर्च किया तो वो जगह मुंबई में पाई गई। फिर क्या था, उनकी देखभाल करने वाले लोगों ने उनकी एक तस्वीर खींचकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। साथ ही पूरे वाक्य का जिक्र करते हुए संपर्क नंबर भी साझा कर दिया, जिसके बाद उनके पोते पृथ्वी कुमार शिंदे ने उन्हें पहचान लिया। चीन की आड़ में आकर Nepal ने तीन नदियों की बांधों में जारी काम पर लगाई रोक। भारत चीन के बीच जारी तनाव के बीच अब Nepal और भारत के बीच तल्खी बढ़ती जा रही है। इसी क्रम में बीते दिन Nepal ने अपने भूभाग में गंडक, लालबकाया और कमला नदी के तटबंधों पर बिहार के जल संसाधन विभाग की तरफ से किए जा रहे कामों पर रोक लगा दी है, जिसके तहत सीमा पर Nepal ने बैरियर लगाकर भारतीय इंजीनियरों को अपनी सीमा में प्रवेश करने पर रोक दिया है। इससे बिहार में बाढ़ की संभावना और ज्यादा बढ़ गई है, जिसको देखते हुए अब बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय झा ने भारत सरकार के विदेश और जल शक्ति मंत्री को पत्र भेजकर इस मामले में तत्काल हस्तक्षेप करने का अनुरोध किया है। सिर्फ अभी ही नहीं बल्कि Nepal ने अप्रैल में भी कोसी नदी के तटबंध पर चल रहे काम को रोक दिया था। उस समय में जल संसाधन मंत्री ने केंद्र को पत्र लिखकर मदद की मांग की थी, क्योंकि मानसून के समय में Nepal की तरफ से छोड़े जा रहे पानी से बिहार के निचले इलाके की परेशानी काफी ज्यादा बढ़ जाती है। Sonia Gandhi ने प्रधानमंत्री narendra modi को गरीबों की मदद करने के लिए लिखा पत्र। कांग्रेस अध्यक्ष Sonia Gandhi ने बीते दिन प्रधानमंत्री narendra modi को मुफ्त खाद्यान्न के प्रावधान को 3 महीने और बढ़ाने के लिए एक पत्र जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर अपने पत्र में गरीबों को बांटे जाने वाले खाने की अवधि को सितंबर 2020 तक बढ़ाने का आग्रह किया है। Sonia Gandhi ने अपने पत्र में साफ तौर पर कहा है कि बंद की वजह से परेशानियों के चलते लाखों लोग अभी भी भोजन का इंतजाम करने में असमर्थ है और खाने के लिए काफी ज्यादा परेशानियों का सामना कर रहे हैं। इसलिए सरकार को ऐसे लोगों की परेशानी को समझनी चाहिए और साथ ही मुफ्त खाना बांटने की पूरी प्रक्रिया में 3 महीने का विस्तार कर दिया जाना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण जारी बंद में कई सारे लोगों की नौकरी चली गई थी। वहीं छोटे और कमजोर तबके के लोग जो हर दिन कमाते खाते थे, उनकी परेशानी और ज्यादा बढ़ गई। इसके साथ ही Sonia Gandhi ने यह भी कहा कि गरीब घरों में एक बड़ी संख्या अभी भी सार्वजनिक वितरण प्रणाली से बाहर है। ऐसे में ऐसे घरों के लिए अस्थायी राशन कार्ड जारी किया जाए और उन्हें भी खाना पहुंचाने का काम किया जाए। उड़ीसा में रथ यात्रा को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मंजूरी मिलने के बाद प्रधानमंत्री narendra modi और अमित शाह ने सभी लोगों को बधाई दी। सुप्रीम कोर्ट ने उड़ीसा में रथ यात्रा को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने बीते दिन अपने पुराने फैसले को बदलते हुए उड़ीसा के पुरी में भगवान जगन्नाथ के रथ यात्रा की अनुमति दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में साफ तौर पर कहा है कि मंदिर समिति राज्य और केंद्र सरकार के प्रोटोकॉल का पालन करते हुए और बिना किसी समझौते किए रथ यात्रा को निकाल सकती है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले जारी किए गए अपने फैसले में साफ तौर पर कहा था कि covid-19 के माहौल में अगर रथ यात्रा की अनुमति दे दी जाती है तो भगवान उन्हें कभी माफ नहीं करेंगे। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यह भी साफ कर दिया है कि रथ यात्रा केवल पुरी में ही आयोजित करवाई जाएगी, ओडिशा के दूसरे शहरों में रथ यात्रा का आयोजन नहीं किया जाएगा। जिसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि जगन्नाथ रथ यात्रा की अनुमति मिलने से पूरा देश खुश है। वहीं प्रधानमंत्री narendra modi ने भी पुरी में रथ यात्रा की अनुमति मिलने के बाद सभी लोगों को बधाई दी है। जेपी नड्डा ने कांग्रेस द्वारा सेना का मनोबल गिराने की कही बात। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बीते दिन कांग्रेस और राहुल गांधी पर तंज कसा है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि पहले कांग्रेस ने चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के साथ एमओयू साइन किया था, फिर चीन को जमीन सरेंडर कर दिया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी डोकलाम मुद्दे के दौरान चुपचाप से चीनी दूतावास जाते हैं। महत्वपूर्ण तिथियों के दौरान राहुल गांधी ने देश को विभाजित करने और हमारे जवानों का मनोबल गिराने की कोशिश की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, हाल ही में कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने चीन भारत सीमा पर पैदा हुए तनाव को लेकर के प्रधानमंत्री narendra modi पर टिप्पणी करते हुए कहा था कि प्रधानमंत्री narendra modi ने चीन के सामने सरेंडर कर दिया है, जिसके बाद ही राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने राहुल गांधी के इल्जामों का जवाब दिया है। इतना ही नहीं, इससे पहले भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भी भारत चीन के मुद्दे पर अपनी सभी राजनीतिक दलों को एकजुट होकर एकता दिखाने की अपील की थी, ताकि दूसरे देश के साथ उत्पन्न हुई परेशानी का समाधान आसानी से निकाला जा सके। चीन ने Nepal से सटे गांव पर जमाया अपना आधिपत्य। आखिरकार Nepal चीन के बिछाए जाल में फंसी गया है। Nepal के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली भले ही चीन के कहे अनुसार भारत के इलाकों में जबरदस्ती घुसने की कोशिश कर रहे हों, लेकिन अब चीन ने Nepal के इलाके में ही घुसना शुरू कर दिया है। हाल ही में जारी की गई जानकारी के अनुसार चीन ने Nepal के गांव में लाल झंडे लगा दिए हैं, जो कि Nepal के उत्तरी गोरखा क्षेत्र की तरफ आते हैं। बुद्धिजीवियों की माने तो Nepal की सरकार ने रुई गांव पर चीन के जबरदस्ती घुसने की बात अभी छुपा रखी है। गोरखा इलाके में कोराई गांव आज की तारीख में तिब्बत के अंदर आता है, जो चीन के अंतर्गत नहीं आता है। हालांकि यह गाँव अभी भी Nepal के नक्शे में शामिल है, लेकिन उस पर चीन ने अपना दावा करना शुरू कर दिया है, जिसके तहत गांव के निशान वाले सारे पिलर को हटा दिया गया है, जिससे कि अपने कब्जे की बात को दबा सके। हालांकि तथ्यों के अनुसार गोरखा जिले के राजस्व के दफ्तर में वह गांव आज भी Nepal के हिस्से में आता है और रुई के लोग लगातार सरकार को जो लागत दे रहे हैं उसका भी पूरा रिकॉर्ड मौजूद है। Sushant singh rajput थे शाहरुख खान के फैन। दिवंगत अभिनेता Sushant singh rajput बॉलीवुड इंडस्ट्री में शाहरुख खान के बहुत बड़े प्रशंसक माने जाते थे। Sushant singh rajput ने कई इवेंट और मौके पर शाहरुख खान के लिए अपना प्यार भी दिखाया है और उनके जैसा बनने की इच्छा भी जाहिर की है, जिसके बाद अब Sushant singh rajput और शाहरुख खान का एक वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से फैल रहा है। इस वीडियो में सुशांत सिंह शाहरुख की तरह बाहें फैलाकर एक डायलॉग बोल रहे हैं। यह वीडियो दरअसल एक रियलिटी शो इंडिया पूछेगा सबसे शाइना कौन इस शो का है। इस शो को शाहरुख खान होस्ट करते थे। इन दिनों Sushant singh rajput की एक फिल्म रिलीज हुई थी और वह इस शो में फिल्म को प्रमोट करने गए थे। वीडियो में Sushant singh rajput ने धोती कुर्ता पहना हुआ है और शाहरुख खान के शो में आकर वो काफी ज्यादा खुश नजर आ रहे हैं, जिसके बाद सुशांत सिंह ने ऑडियंस को बताते हुए बताया कि वो बचपन से ही शाहरुख खान के बहुत बड़े फैन हैं और स्कूल और कॉलेज के दिनों में ही वो अपने हाथ फैलाने वाले इंप्रेशन को बहुत ज्यादा किया करते थे। इसके बाद उन्होंने शाहरुख खान से उनकी सुपरहिट फिल्म चक दे इंडिया के परमिशन मांगते हुए उनके डायलॉग्स को दोहराया भी है, जिसके बाद शाहरुख खान काफी ज्यादा खुश नजर आते हैं और वो स्टेज पर आकर Sushant singh rajput को गले लगाते हैं। आज ही के दिन महेंद्र सिंह धोनी ने साल 2013 में चैंपियंस ट्रॉफी जीतकर रचा था इतिहास। पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने आज ही के दिन एक और रिकॉर्ड कायम किया था, जिसके तहत उन्होंने आज के दिन यानी कि लगभग सात साल पहले आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2013 में अपना नाम दर्ज किया था, जिसके बाद वह वर्ल्ड क्रिकेट में पहले ऐसे कप्तान बन गए थे जिन्होंने आईसीसी के तीनों खिताबों पर अपना नाम दर्ज किया हो। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, भारत और इंग्लैंड के बीच आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का मुकाबला बर्मिंघम में खेला गया था, जहां पर बारिश के प्रभावित हुए यह मुकाबला ट्वेंटी ट्वेंटी ओवर का हो गया था। इस मैच में मेजबान टीम ने टॉस जीतकर पहले भारत को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया था। भारत की शुरुआती समय तो बेहद ही खराब रही थी। रोहित शर्मा चौदह गेंदों पर नौ रन बनाकर आउट हो गए थे। इसके बाद शिखर धवन, विराट कोहली ने तैंतालीस रनों की पारी खेली थी। शिखर धवन और कोहली के आउट होने के बाद रविंद्र जडेजा ने तैंतीस रनों की शानदार पारी खेली, जिसके बाद भारत ने एक सौ उनतीस रन का लक्ष्य रखा था। हालांकि पहले तो यह माना जा रहा था कि इंग्लैंड की टीम आसानी से लक्ष्य को प्राप्त कर लेगी, लेकिन धोनी की सूझबूझ भरी कप्तानी और भारतीय गेंदबाजों के आगे इंग्लैंड यह मैच पांच रनों से हार गई। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच जेईई मेंस, नीट जैसी परीक्षाओं का आयोजन करवाया जाना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।